नमस्कार मैं हूँ किरन आप देख रहे हैं प्राइम टीवी स्वागत है आपका प्राइम मध्य प्रदेश में राजगर की नरसिंगर तहसील में उपमुखे मंत्री राजे इंडर शुकला पहुँचे जहां आगामी लोगसभा चुनाओ के मद्दे नजर बैठक हुई इस बैठक में उपमुखे मंत्री ने लोगसभा चुनाओ की रूप रेखा को लेकर चुनाओी गतिविधियों की जानकारी दी और सभी उम्मीद्वारों से कहा कि भाजपा की दुबारा सरकार बनवाने के लिए लगातार जनता के बीच जाकर काम करते रहें भारती जनता पार्टी ने लोगसभा चुनाओ की जमभीरता को देखते हुए लोगसभा की बैठके प्रवन समीत के सभी कारकरताओं के साथ बैठक करके कॉंग्रेस के कारकरता भी लगतार तूटते जा रहे हैं और कॉंग्रेस में भी घडवंदन देखनों को मिल रहा है दूबता हुए जहाज की तरह है और यह उनके कुशासन और सत्ता में लंबे समयता ग्रहने के बाद जिस परकार से उन्होंने ग्रह जिम्मेदारी के साथ काम किया देश की जनता अब हमको समझ चुकी है इसलिए बोदी जी के नेतरों तुपर तीसरी बार जनता उन्हें फिर से अपना आशिरवाद देने जा रही है और कॉंग्रेस को लोगों इस समझ में आ रहा है कि अब कॉल बशिशे नहीं है इसलिए बोदी जी के हाथ को अब कर देश में लगातार भाज़पा कारेकरता एक्टिव होकर लोगसभा चुनाओ की तैयारियों में जुटे हुए नजर आ रहे हैं ऐसे में उपमुख्यमंतरी नरसिंगर पहुंचे यहां पर लोगों से भी मुलाकात की और भाजपा कारेकरताओं से भी मुलाकात की ब लोग सभा चुनाव टोली बैठक इस पूरी बैठक को नाम दिया गया जहां पर तमाम बीजेपी कारेकरता पहुंचे और अपनी रणनीती साजा की। वहीं ये भी बताया जा रहा है कि उपमुखे मंत्रे खुद ही बार बार जिले में पहुँच कर लोगों से मिल रहे हैं उनकी समस्याएं जान रहे हैं और भाजपा को प्रदेश में और ज्यादा मजबूत करने की तमाम कोशिशे कर रहे हैं। नरसिंगर तहसील में बीजेपी की ये खास बैठक हुई जिसमें साफ तोर पर ये फैसला लिया गया ये प्रण लिया गया कि एक बार फिर से तीसरी बार केंदर में मोधी सरकार बनानी है वहीं भाजपा कारेकरताओं ने इस दोरान काफी ज्यादा जोश भर कर ये भी कहा कि एक बार फिर से मोधी सरकार केंदर में जरूर बनेगी। नर्सिंगपुर के गोटे गाओं में साहू समाज साहू उत्थान मंडल ने बैठक की। ये बैठक साहू समाज अध्यक्ष भगवान दास साहू के घर पर हुई जहां कर्मा देवी महोतसब कारेकरम की समीक्षा हुई और कारेकरम की रूपरेखा तयार की गई। बैठक में क्रिशक प्रकोष्ट अध्यक्ष त्रिभुवान साहू व्यापारी प्रकोष्ट अध्यक्ष खेमचंद साहू सही तमाम लोग मौजूद रहे। रायसेन में नगर परिशद देवरी तहसील के खापर खेडा में मान नर्मदा के प्रकोष्ट तोटसव के शुब मौके पर ग्राउवालों ने भव्य चुनरी यात्रा निकाली। ये यात्रा खापर खेडा से लगबग 10 किलो मीटर दूर ककरा घाट तक गई जिसमें लगबग सभी गाउवाले मौजूद रहे। मान नर्मदा की चुनरी यात्रा में पूरा गाउव भक्ती में डूबा हुआ नजर आया। सिवनी के विकासखंड घंसौर के बरोदा गाउं में कुर्थी टेल में नर्मदा जनमोचसब को लेकर गाउवालों में काफी ज्यादा उल्लास का महौल देखने को मिला। पताया जा रहा है कि ग्रामीड हर साल 650 मीटर लंबी चुनरी मान नर्मदा को भेट करते हैं। साथ ही काफी दूर तक भक्त पैदल जाते हैं और मान नर्मदा को ये चुनरी भेट करते हैं। पताया कि आप देख रहे हैं हमारे यहां ग्राम बरौत माल से प्रतिवर्स माता नर्मदा जी की भविचुनरी जो है। शेपारी मातारानी के दरबार मातारानी के खाट ब बर्गी बांद पुल घाट के लिए रवाना हो गई ग्राम बरोदा से और ग्राम बरोदा से होते हुए ग्राम बिने की बरेला पनार जेर दिवारी और आगे के जो पाइली बेस्ट हाउस बाला रोड है वहाँ से होते हुए सीधा बरगी नगर की ओर जा रही है यह चुन्डी पिछले दो वर्स से हमारे ग्राम से समस्थ ग्राम बाशियों की ओर से माता नानी के इस फ्रक्टोत सव महोत सव के परव पर अर्पित की जाती है जो की निरंतर दो वर्सों से चल रही है मद्यप्रदेश के चिंदवाड़ा में वैलेंटाइन डे के दिन मारपीट होने का मामला सामने आया है बताया जा रहा है कि एक प्रेमी का के परिवार ने उसके प्रेमी की जम कर पिटाई कर दी जानकारी के मुताबिक लगभग आठ घंटे तक परिजनों ने प्रेमी को बंधग भी बना कर रखा वहीं प्रेमी के परिवार ने मामले की शिकायत पुलिस से की जहां लगबग आठ घंटे बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने प्रेमी को प्रेमिका के परिवार से छुडाया वहीं पुलिस ने घायल को इलाज के लिए अस्पताल में भरती भी कराया वहीं प्रेमिका के परिवार को गिरफतार करने की कार्रवाई भी की गई है नर्सिंगपुर के गाडरवारा में आए दिन ट्रैफिक की समस्या से लोग जूज रहे हैं साथ ही यहां आए दिन दुरघटनाय भी हो रही हैं लेकिन अब प्रशासन पर लापरवाही का आरोप लगने लगा है वहीं जब प्राइम टीवी के समबाददाता ने व्यापारियों और अस्थानिय लोगों से इस बाबत सवाल किये तो उन्होंने क्या कुछ कहा आईए आपको सुनाते हैं बहुती भाया भाय इस्तिती में है अभी और अभी जो मार्केट की जो इस्तिती है भी आप इस्ते वाले चोग ले लीजिए जंडे अपना गंज ले लीजिए यह पूरा जो एरिया है नीचे का एरिया है इतने बुरी तरह आतिकरमल की जाल में फसा हुआ है इसकी बज़े से आनी जाने में कावी प्रेसानी हो रही है इसके पूरुव में नगरपल के दुवारा कुछ प्रयास किये गए थे सुबह जो आप सब्जी मल्डी का मार्केट लगता था तो इसको बापिस किया गया था मगर इस्तिती यतावत हो गई है आप कभी भी किजी दुखानदार भी अपनी सामान रोट पर रख लेते हैं दुखानदार के सामान अंदर ही रखना चाहिए क्योंकि उनके पास जो भी गिरहा काता है आल्रेडी वो पार्किंग में गाड़ी खड़ी कर देता है जिससे लोगों को आने जाने में दिक्कत होती इसलिए उनकों कि फैसला किया है कि जो हमारी सास के मार है प्रमुक मार है और चौरा है इनका पूरा सीमांगन करा के चिंहांगन कर दें और अतिक्रमाड करताओं को सब को नोटिस जारी करके एक अपसर देंगे एक जिल्ट सब कहका यदि वो स्वयम हट आ लेते हैं तो ठेक है हम लोग का यही है जो परिशत का नर्ड है कि एक तरफ प्रधानमंत्री जहां पूरे देश को स्वच बनाना चाहते हैं वहीं देश भर से कई बार ऐसी तस्वीरे सामने आती हैं जो सरकार और प्रधानमंत्री की मंशा पर पलीता लगाती नजर आती हैं यह ताज़ा साइकल स्टैंड और मोटर साइकल स्टैंड तो बनवा दिया गया लेकिन जिला अस्पिताल के अंदर मरीजों को बैठने तक की व्यवस्था नहीं दी गई जिसे मरीजों को काफी ज्यादा परिशानियों का सामना करना पड़ता है हमारे सहयोगी सेवाराम हमारे साथ जुड़ रहे हैं सेवाराम लोगों का जो आरोप है कि यहां बैठने तक की व्यवस्था नहीं है अस्पिताल में किस तरह की बदहाली आप देख पा रहे हैं आज पहुच पा रही है सेवाराम क्या अब तक हमारी आवाज पहुच पा रही है सेवाराम जिस तरह से जिलास्पताल पर स्वच्छता अभियान की धज्यां उड़ाने का आरोप लग रहा है जनता का इस बाबत क्या क्या कहना है मैं आज जो है कट्नी जिलास्पताल में बहुत भारी निल्टाय दिखाई दी रही है जिसके लोगों को लंडी नाइम में खड़े होकर के बाहर भूद में बारस्ते हुए पानी में और ठैने में इचारी समस्याओं का शामना करना पड़ता है इस बाबत स्वास्त विभाग की और से कोई बयान अभी सामने आया है इन आरोपो पर अभी नहीं हमने सिवी सर्जन के पास गयते लिकिलो सिवी सर्जन मिले नहीं है और इसके अगे अभी फिद जा रहे हैं वो सब्सक्ता अभी आगए हम गयते तुम बोले बाहर है अभी आ गंटे वाज मिलेंगे फिर देख से हैं ये जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुँचाने के लिए आपका धन्यवाद अभी पोस्ट माटम के लिए हस्पिटल लेके गए हैं इसके पहले गमरवारा छेते में पुलिस अब इसके बाद ही इसमें कुछ कहा जा सकता है उसके बाद फिर पुलिस को फोन किया गया सब बच्चें बाहर बेड़वी में आई देखी तो आप कहा यहीं थे मैं यहीं परिसर में रहते हैं जी अभी कुछ जानकारी में लग दिया करके दो दिन पहले भी मोबाईल पकड़ाय था उस लड़की बेपास संडे की दिन उसके माता पिता ने बाबस लेजा लिये थे और नास्ता वगेरा करी थी उल्ले सुबर पढ़ने जा रही हूँ और फिर उसने भाजी लगए प्रशासन की ओर से कुछ बताया गया कि बच्ची परिशान रहती थी या ऐसा कुछ भी नहीं बताया गया सौसर में नेशनल हाईवे पर हाथसे का दौर लगातार जा रही है जहाना को छिंदवारा सडक हाईवे ब्रिज शुरू होने वाली जगह पर एक के बाद एक लगातार बड़े हाथसे हो रहे है बताया जा रहा है कि यहां सडक को क्रॉस कर रहे एक व्यक्ति को तेज रफतार डंपर ने रौन दिया जिससे घायल हालत में उसे अस्पताल पहुँचाया गया जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई फिलाल पुलिस इस मामले की जाच परताल कर रही है और डंपर चालक को खोज रही है फिलाल प्राइम मध्यप्रदेश में इतना ही देश-दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रही है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार